दोस्तों स्वागत है आप सभी का Fantasy Inside के एक और नए प्रेडिक्शन वीडियो में। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Adelaide Striker and Sydney Thunders के बीच में जो बीबीएल का मैच नंबर एट खेला जाएगा उसका Dream 11 Prediction के बारे में। इस मैच में कौन सा प्लेयर्स है जो आप लोगों के लिए best captain and vice captaincy का ऑप्शन होगा वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। देखो सबसे पहले ये मैच खेला जाएगा एडिलेड ओवल पर। यहाँ का पिच रिपोर्ट जानना आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पिच रिपोर्ट मैं आप लोगों को बताऊंगा। उसके बाद हेड टू हेड में कौन सा प्लेयर्स है जो अच्छा परफॉर्मेंस करता है जिनको आपको अपने टीम में रखना होगा एंड कौन सा ट्रम्प प्लेयर होगा वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। सो अगर आप लोग इस वीडियो को एंड तक देख लेते हो तो आप खुद से अपना एक स्मॉल लीग का टीम एंड ग्रैंड लीग का मल्टीपल कॉम्बिनेशन क्रिएट कर पाओगे। सो अगर आप लोग भी टीम क्रिएट करना सीखना चाहते हो तो इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक जरूर देखना। और हाँ, जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ना तब बहुत सारे लोग डैनियल सैम को कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहा है, मैथ्यू शॉर्ट को भी बहुत सारे लोग कैप्टन एंड वाइस कैप्टन लेके जा रहा है अपने टीम में। तो क्या ये प्लेयर इस मैच में best captaincy and vice captaincy का ऑप्शन होगा या फिर आपके पास और भी अच्छा यूनिक ऑप्शन है वो भी मैं आप लोगों को आगे बताने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले पिच रिपोर्ट देख लेते हैं। सो देखो मैच खेला जाएगा एडिलेड ओवल पर। यह कि अगर बीबीएल स्टैट की बात करें तो टोटल 69 मैचेस यहाँ पर खेला जा चुका है, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने 41 मैचेस को विन किया है एंड बैटिंग सेकंड करने वाली टीमों ने सिर्फ 21 मैचेस को विन किया है। सो इस स्टैट का आप लोग ध्यान रखना। एवरेज फास्ट इनिंग्स स्कोर 166 का है जो कि डिसेंट है, हाईएस्ट टोटल 232 का है एंड लोएस्ट टोटल है 87 का। सो स्टैट के अकॉर्डिंग मुझे लगता है जो भी कैप्टन टॉस जीतेगा टॉस जीत के पहले बैटिंग करना पसंद करेगा क्योंकि चेजिंग करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है। एंड स्कोरिंग पैटर्न की भी अगर बात करें देखो 150 से बिलो 17 टाइम स्कोर हुआ है, 150 से लेकर 169 के बीच में 19 टाइम, 170 से लेकर 189 के बीच में 24 टाइम एंड 190 के अबव सिर्फ 19 टाइम स्कोर हुआ है। सो स्कोरिंग पैटर्न भी ऑलमोस्ट 150 से लेकर 189 के बीच में ही ज़्यादा रहता है। एंड इस मैच में मुझे लगता है 160 रन स्कोर हो सकता है, 160 से लेकर 170 रन स्कोर हो सकता है मैक्स टू मैक्स। इससे ज़्यादा रन मुझे नहीं लगता हो पाएगा इस मैच में क्योंकि दोनों ही टीमों में बहुत अच्छे अच्छे बॉलर्स है एंड बैटिंग उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। स्पेशली बहुत सारे बैटर्स अनअवेलेबल हैं क्योंकि टेस्ट सीरीज खेल रहा है पाकिस्तान के अगेंस्ट। सो आप लोग डिसेंट स्कोर यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हो। अभी जो रिसेंट मैचेस खेला गया है इस ग्राउंड पर वो देख लेते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पिछले साल खेला गया था ट्वेंटी जनवरी को पिछले सीजन का match Adelaide Striker and Perth Scorchers के बीच में। एडिलेड एडिलेड स्ट्राइकर देखो फास्ट बैटिंग करते हुए सिर्फ 92 रन ही स्कोर कर पाया था एंड पार्थ स्कॉर्चर्स 94 रन आसानी से चेस कर लिया था। एंड उस मैच में पेसर्स को मिला था सेवन विकेट, स्पिनर को मिला था फाइव विकेट। उससे पहले फोर्टीन जन को खेला गया था Brisbane Heat and Adelaide Striker के बीच में। उस मैच में देखो ब्रिस्बेन हीट ने सिर्फ 154 रन स्कोर किया था पहले इनिंग्स में बैटिंग करते हुए एंड एडिलेड स्ट्राइकर सिर्फ 137 रन ही स्कोर कर पाया था। उस मैच का टोटल जो है डिफेंड हो गया था, उसमें पेसर्स को 12 विकेट एंड स्पिनर को मिला था फाइव विकेट। 17 रन से वो मैच ब्रिस्बेन हीट विन कर गया था। उससे पहले एक और मैच टेन जन को खेला गया था Adelaide Striker and Melbourne Renegades के बीच में। उस मैच में एडिलेड स्ट्राइकर ने 200 प्लस रन स्कोर किया था एंड मेलबर्न रेनेगेड्स सिर्फ 182 रन स्कोर कर पाया था। उस मैच में पेसर्स को फोर विकेट एंड स्पिनर को मिला था सिक्स विकेट।
सो स्पिनर के लिए इस ग्राउंड पर हेल्प रहता है एंड दो तीन ऐसा स्पिनर है, उनमें से एक दो स्पिनर अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है इस मैच में, जिनका सिलेक्शन बिल्कुल ही लो है। सो वो आप लोगों के लिए ट्रंप कार्ड हो सकता है, आगे मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। ओवरऑल पेस वर्सेस स्पिन की अगर बात करें ट्वेंटी थ्री विकेट पेसर्स को मिला है एंड सिक्सटीन विकेट मिला है स्पिनर को लास्ट थ्री मैचों में। सो ये था इस ग्राउंड का रिसेंट मैचों का परफॉर्मेंस एंड इसके अकॉर्डिंग हम लोग प्लेयर्स को सिलेक्ट करने वाले हैं। अब दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन की अगर बात करें सबसे पहले सिडनी थंडर्स की बात करें, कैमरन बेनक्रॉफ्ट के साथ एलेक्स हेल्स ओपनिंग करने आएगा, नंबर थ्री एम गिलकिस, उसके बाद O Device, Alex Ross, Daniel Sams, Chris Green, N McAndrew, Luke Hitcher, Zaman Khan and Tanveer Sangha. ये होने वाला है सिडनी थंडर्स का संभावित इलेवन। एक दो चेंजेस यहाँ पर होगा, अगर चेंजेस होता है मैं आप लोगों को सबसे पहले टेलीग्राम पर अपडेट दे दूंगा। सो इसके लिए टेलीग्राम पर फॉलो कर लेना, टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर है। फाइनल जो भी अपडेट होगा पिच रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो मैं टीम क्रिएट करूंगा स्मॉल लीग का, आप लोगों को टेलीग्राम पर दे दूंगा। सो टेलीग्राम पर फॉलो जरूर कर लेना। एंड एडिलेड स्ट्राइकर की प्लेइंग इलेवन की अगर बात करें तो जे वेदरलैंड के साथ मैट शॉट ओपनिंग करने आएगा, नंबर थ्री डार्सी शॉ, उसके बाद Chris Lynn, A Hawes, H Nicholson, J Bazley, W Agar, उसके बाद H Theron, J Overton and C Boyce. ये होने वाला है एडिलेड स्ट्राइकर का प्लेइंग इलेवन इस मैच में। यहाँ पर भी चेंजेस हो सकता है एक दो। देखो एडिलेड स्ट्राइकर की अगर बात करें तो बैटिंग में काफ़ी ज़्यादा डेप्थ है, बट उतना अच्छा प्लेयर्स मुझे नजर नहीं आ रहा है। जो टॉप ऑर्डर है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। सो अगर फास्ट इनिंग्स में बैटिंग करता है एडिलेड स्ट्राइकर, टॉप ऑर्डर से कोई एक प्लेयर्स बड़ा इनिंग्स खेल सकता है। सो वो मैं टीम सिलेक्ट करते समय ही आप लोगों को बताने वाला हूँ। आप देख लेते हैं हेड टू हेड में कौन सा प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करता है जो आप लोगों के लिए अच्छा करके दे सकता है। सबसे पहले देख लेते हैं सिडनी थंडर्स के प्लेयर्स का एडिलेड स्ट्राइकर्स के अगेंस्ट कौन सा प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करता है। एलेक्स हेल्स की अगर बात करें तो एट मैचेस खेल चुका है एडिलेड स्ट्राइकर्स के against, two twenty four run and thirty seven का एवरेज है। सो एवरेज काफी अच्छा है, एलेक्स हेल्स इंपॉर्टेंट होने वाला है। डैनियल सैम की अगर बात करें तो इलेवन मैच में सिर्फ thirty six run and nineteen wicket ले चुका है। बॉलिंग से अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है बट बैटिंग से उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है डैनियल सैम्स का। उसके बाद कैमरन बेनक्रॉफ्ट की अगर बात करें, इसका भी परफॉर्मेंस देख लो, नाइन मैच में one ninety four run and twenty one का बैटिंग एवरेज है। विकेट कीपर बैट्समैन है, सो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसके बाद ओलिवर डिवाइस की अगर बात करें, फाइव मैच में eighty seven run and twenty one का बैटिंग एवरेज है, तो एवरेज थोड़ा सा लो है ओलिवर डिवाइस का। उसके बाद तनवीर सांगा का देख लो, थ्री मैच खेला है एडिलेड स्ट्राइकर्स के अगेंस्ट एंड थ्री विकेट ले चुका है। सो तनवीर सांगा को आप लोग ले सकते हो। इन फाइव प्लेयर्स में से सिडनी थंडर्स के एटलीस्ट फोर प्लेयर्स आपके टीम में, आपके स्मॉल लीग के टीम में होना ही चाहिए। सो आप डिसाइड करना किसको आप लोग रखोगे। उसके बाद आप बात कर रहे थे एडिलेड स्ट्राइकर्स के प्लेयर्स का कौन सा कौन सा प्लेयर्स है जो सिडनी थंडर्स के अगेंस्ट अच्छा परफॉर्मेंस करता है। सबसे पहले जे वेदरलैंड की अगर बात करें तो थर्टीन मैचों में three hundred nineteen run and twenty six का एवरेज है। क्रिस लिन का देख लो, इसका परफॉर्मेंस काफी अच्छा है, थर्टीन मैचों में four hundred sixty five run and thirty eight का एवरेज है गाइस टी ट्वेंटी मैचों में, जो कि काफी अच्छा माना जाता है। सो अच्छा प्लेयर्स हो सकता है। उसके बाद डार्सी शॉट का देख लो, ट्वेल्व मैचों में two seventy four run twenty two का एवरेज है एंड थर्टीन विकेट भी ले चुका है सिडनी थंडर्स के अगेंस्ट। सो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होगा। Matthew Short eleven match two hundred run eighteen का बैटिंग एवरेज, सिर्फ दो विकेट ले चुका है, उतना ज़्यादा बॉलिंग नहीं करेगा। सो मैथ्यू शॉर्ट का कैप्टन एंड वाइस कैप्टन का सिलेक्शन हाई है। सो ग्रैंड लीग में आप लोग एक दो टीमों में ड्रॉप भी कर सकते हो। उसके बाद कैमरन बॉय की अगर बात करें तो इसका बॉलिंग परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, नाइन मैचों में सिक्सटीन विकेट ले चुका है सिडनी थंडर्स के अगेंस्ट। सो कैमरॉन बॉयक आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसको मैं अपनी टीम में डेफिनेटली रखने वाला हूँ। सो ये जो टेन प्लेयर्स मैंने आप लोगों को बताया था, इनमें से एटलीस्ट सेवन या फिर एट प्लस आपके टीम में होना ही चाहिए अगर आप लोग स्मॉल लीग में इन्वेस्ट करते हो। एंड ग्रैंड लीग में भी आप लोग सिक्स सेवन प्लस लेके जा सकते हो यहाँ से। तो चलिए आप Dream 11 के अंदर चलते वहाँ जाके मैं आप लोगों को टीम क्रिएट करके बताता हूँ कौन कौन से ट्रंप प्लेयर्स हो। सो देखो सबसे पहले अगर कॉम्बिनेशन की बात करें तो इस मैच में मैं सिक्स प्लस फाइव का कॉम्बिनेशन ट्राई करने वाला हूँ। स्टार्स से मैं लूँगा सिक्स प्लस एंड थंडर से मैं फाइव प्लस लेने वाला हूँ, क्योंकि जो स्टार्स का टीम है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है। सो मुझे स्टार की टीम से ज़्यादा प्लेयर्स को लेना है। अगर आप लोग चाहो तो सिडनी थंडर से भी फाइव सिक्स प्लस ले सकते हो, बट थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। अभी मैं सिक्स प्लस लेने वाला हूँ स्टार्स की तरफ से। विकेट कीपिंग की अगर बात करें तो देखो सबसे पहले मैं फिल्टर कर लूँगा। जैसा मैं आप लोगों को हमेशा बताते हुए आया हूँ कि अगर आप लोग अच्छा टीम क्रिएट करना चाहते हो तो फिल्टर करके ही प्लेयर्स को सिलेक्ट कीजिए, स्पेशली इस तरीके के टूर्नामेंट में जहाँ पर हम लोग प्लेयर्स के बारे में आप लोगों को उतना ज़्यादा नॉलेज नहीं होता है। तो सिंपली मैं इसे फिल्टर पर क्लिक करूँगा एंड सबसे पहले स्टार्स को सिलेक्ट कर लूँगा। आप सिर्फ स्टार्स का प्लेयर्स ही यहाँ पर शो होगा। सो स्टार्स से मैं प्लेयर सिलेक्ट करूँगा। विकेट कीपिंग की अगर बात करें तो देखो एलेक्स कैरी नहीं खेल रहा है, उसके बाद एच नेल्सन जो कि ये मैच खेल सकता है, बट अभी मैं दोनों में से किसी को अपनी टीम में नहीं रखूंगा क्योंकि विकेट कीपिंग में थंडर से अच्छा प्लेयर है, सो वहाँ से मैं लूँगा। बैटिंग की अगर बात करें तो देखो सबसे पहले ट्राविस हेड नहीं खेलेगा and Chris Lynn 43% selection है, मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करने आएगा। फास्ट बैटिंग में आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। सेकेंड इनिंग्स में अगर बैटिंग करता है तो ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। फास्ट इनिंग्स में काफ़ी अच्छा करता है ये। सो मैं क्रिस लिन को अभी अपनी टीम में रखने वाला हूँ। ये हाउस की बात करें ट्वेल्व परसेंट सिलेक्शन है, टू डाउन या फिर थ्री डाउन बैटिंग करने आएगा। सो आप लोगों के लिए बैटिंग फास्ट में इंपॉर्टेंट हो सकता है। उसके बाद जे ओदरलैंड ओपनिंग करने आएगा, फोर परसेंट सिलेक्शन है। सो बैटिंग फास्ट में मैं जे ओदरलैंड को लेने वाला हूँ। सो ये अभी मेरी टीम में रहेगा। बाकी के जो दो प्लेयर्स है ये अभी नहीं खेल रहा है, सो इनको मैं पिक नहीं करने वाला हूँ अपने टीम में। उसके बाद ऑलराउंडर से मैं ज़्यादा करके प्लेयर्स लूँगा। सबसे पहले मैट शॉट बहुत इंपॉर्टेंट होगा मेरे लिए, कैप्टनसी भी करने वाला है। सो एट्टी फाइव परसेंट सिलेक्शन है एंड आपके लिए सीवीसी का भी अच्छा ऑप्शन होगा इस मैच में। हालांकि सिलेक्शन बहुत ज़्यादा हाई है बट हेड टू हेड में काफ़ी अच्छा कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन होगा। उसके बाद डार्सी शॉट ये भी वन डाउन या फिर टू डाउन बैटिंग करने आएगा। सो मैं डार्सी शॉट को लेने वाला हूँ। उसके बाद जे ओवरटन को मैं अपनी टीम में रखने वाला हूँ। ये तीन ऑलराउंडर के साथ मैं जाने वाला हूँ अभी स्टार्स की तरफ से। जे बेजली टेन परसेंट सिलेक्शन है, अभी मेरे टीम में प्लेस नहीं बन पा रहा है बट उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा, सो मैं अभी इसको ड्रॉप कर रहा हूँ। उसके बाद बॉलर्स की अगर बात करें, सबसे पहले जैसा मैंने बताया सी बॉय की अगर देखो सिलेक्शन की बात करें सिर्फ एट पॉइंट एट थ्री का सिलेक्शन, बट परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। सो मैं सी बॉय को अभी अपनी टीम में रखने वाला हूँ। सो ये सिक्स प्लेस रहेगा मेरा स्टार्स की तरफ से। अगर आप लोग सेफ जाना चाहते हो एक और प्लेयर्स है थर्टी फाइव परसेंट सिलेक्शन है डब्ल्यू एगर का, इसको भी आप लोग लेके जा सकते हो राइट आर्म फास्ट बॉलर से। डी पारने की अगर बात करें देखो अभी कंफर्मेशन नहीं है, ये शायद नहीं खेलेगा ये मैच। अगर खेलता है तो मैं आप लोगों को अपडेट दे दूंगा टेलीग्राम पर, इसको लेना है कि नहीं लेना है। अभी मैं इसको अपनी टीम में नहीं रख रहा हूँ। सो देखो ये सिक्स प्लस रहेगा मेरा स्टार्स की तरफ से। क्रिस लिन, जे ओदरलैंड ऑलराउंडर में Matt Short, Darcy Short, J Overton and bowling में सी बॉय को रखा है। आप देख लेते हैं थंडर्स की तरफ से कौन कौन से प्लेयर्स को मैं यहाँ पर लेने वाला हूँ।
विकेट कीपिंग की बात करें सी बैनक्रॉफ्ट परफॉर्मेंस डिसेंट है हेड टू हेड में, सो सी बैनक्रॉफ्ट को मैं अपनी टीम में रखने वाला हूँ। एम गिग्स को मैं अभी नहीं रख रहा हूँ। उसके बाद बैटिंग की अगर बात करें एलेक्स हेल्स को मैं रखूंगा, डेविड वार्नर अनअवेलेबल है। ओलिवर डिवाइस की बात करें सिक्सटी फाइव परसेंट सिलेक्शन है, बट मेरी टीम में अभी प्लेस नहीं बन पा रहा है, सो इसको मैं अभी नहीं रखूंगा। जे सांगा नहीं खेलेगा, ए रॉक्स देख लो आप लोगों के लिए बैटिंग फास्ट में इंपॉर्टेंट हो सकता है ए रॉक्स, सो आप लोगों के लिए ट्रम्प कार्ड हो सकता है ये। अभी मैं इसको नहीं रख रहा हूँ क्योंकि मेरी टीम में प्लेस नहीं बन पा रहा है। ऑलराउंडर की अगर बात करें तो Daniel Sams and Chris Green दोनों को मैं रखूंगा। क्रिस अगर फास्ट इनिंग्स में बॉलिंग करता है सिडनी थंडर्स की टीम तो क्रिस ग्रीन को यहाँ पर दो या फिर तीन विकेट मिल सकता है, सो क्रिस ग्रीन आप लोगों के लिए उस केस में इंपॉर्टेंट होगा। डैनियल सैम आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होगा जो कि क्योंकि बॉलिंग से दो तीन विकेट ले सकता है डैनियल सैम्स भी। सो ये रहेगा मेरी टीम में। एंड एक और बॉलर्स को मैं लेने वाला हूँ अभी थंडर्स की तरफ से, जी Sadhu twenty one percent selection, Tanveer Sangha, N McAndrew, Zaman Khan and L Hitcher, ये फोर ये फोर ऑप्शन है आपके पास जो कि पिछला मैच खेला था। अभी मैं ये से एक बॉलर्स को लेने वाला हूँ, वो होगा एन मैकेंड्रू, फास्टर बॉलर्स है, सो फास्टर बॉलर्स के साथ ही मैं अभी जाने वाला हूँ। फास्ट इनिंग्स में बॉलिंग में तनवीर संघा भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। अभी मेरी टीम में प्लेस नहीं है, सो मैं सिंपली ऐसे एन मैकेंड्रू के साथ जाने वाला हूँ। ये फाइव प्लेयर्स रहेगा मेरा थंडर्स की तरफ से। आप कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी की अगर बात करें, देखो सबसे पहले कॉमन सीबीसी की अगर बात करें, Daniel Sams, Matt Short and Alex Hales, ये तीन होने वाला है common captain and vice captaincy का ऑप्शन। हर कोई इनको कैप्टन वाइस कैप्टन लेके आ सकता है इस मैच में, बट अभी मैं थोड़ा सा अलग करने वाला हूँ क्योंकि मुझे अलग करना पसंद है, उससे ज़्यादा प्रॉफिट होता है। सो मैं अभी कैप्टन करने वाला हूँ ऐसे मैट शॉर्ट को ही। एंड वाइस कैप्टनसी की अगर बात करें, देखो वाइस कैप्टन मैं सिंपली ऐसे डार्सी शॉर्ट को करने वाला हूँ। अभी फास्ट इनिंग्स में अगर बैटिंग करता है या फिर थंडर्स की टीम, एलेक्स हेल्स भी आप लोगों के लिए सेफ कैप्टनसी का ऑप्शन हो सकता है। एंड बैटिंग फर्स्ट में क्रिस लिन आप लोगों के लिए वाइस कैप्टनसी का अच्छा ऑप्शन होगा स्टार्स की तरफ से। बट अभी डार्सी शॉर्ट को मैं वाइस कैप्टन बनाऊंगा एंड कैप्टन रहेगा मेरा मैट शॉर्ट। इन दोनों के साथ मैं जाने वाला हूँ। डैनियल सैम बॉलिंग फास्ट में आप लोग इसको कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। जो भी मैं फाइनल अपडेट करूंगा ना वो आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाएगा। सो टेलीग्राम पर आप लोग ज्वाइन जरूर से कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन पर है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है टेलीग्राम पर ज्वाइन करना। एक और बार मेरी टीम का प्रीव्यू देख लो, इसके अकॉर्डिंग ही आप लोग टीम क्रिएट करना। एक या फिर दो चेंजेस मैं यहाँ पर पिच रिपोर्ट के अकॉर्डिंग करूँगा, अपडेट आप लोगों को मिल जाएगा। सो वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ, आप अपना खुद से स्मॉल लीग का टीम एंड ग्रैंड लीग का टीम क्रिएट कीजिए, क्योंकि कॉपी करके आप लोग ग्रैंड लीग कभी भी विन नहीं कर पाओगे। सो इस बात का ध्यान रखना।